बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets। अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायकों में। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आपके लिए गांव की बहुत ही मशहूर और ऐसी Recipe जो गोश्त को टेस्ट में पीछे छोड़ जाती है, wadiyan की Recipe लेके आया हूँ। हम ये मिक्स दालों से बनाएंगे, बहुत ही इंटरेस्टिंग और मज़ेदार सी Recipe है। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे एक कप हमारे पास चने की दाल है जिसको हमने बहुत अच्छे से भिगो लिया था दो घंटे पहले। यह है हमारे पास माश की दाल वाइट वाली, ये भी एक कप ली है हमने। और ये आगे इस वाली साइड पे हमारे पास है मूंग की दाल, ये भी एक कप हमने लेके अच्छे से धो के भिगो ली थी। कम से कम दो दो घंटे ये भीगी हुई होनी चाहिए। अब आपने इन तीनों दालों को मिक्स ही करना है क्योंकि इनके मिक्स करने से बहुत ही स्पेशल फ्लेवर निकलता है और ख़ास बात प्रोटीन का लेवल भी बहुत हाई हो जाता है। तो अब देख लें, मैंने पानी निकाल दिया है इन दालों का। याद रखिएगा ये दालें कच्ची थी सारी। पानी अच्छे से आपने दाल का जाली से इस तरह निकाल लेना है। उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुंडी है हमारे पास, एक दौड़ी है जिसमें हमने इस दाल को पीस लेना है, कूट लेना है। अगर आप मशीन में करना चाहते हैं तो मशीन में भी हो जाएगी। ये बात का ख्याल रखना है, इसमें आपने पानी नहीं जाने देना, ठीक है। पानी मैंने अच्छे से इनका निकाल लिया था और ये सारी दालें आपने कच्ची ही यूज़ करनी है। अब हम यहाँ पे इसको कूट लेंगे। अगर आप मशीन के अंदर करें ना तो याद रखिएगा आपने इसको बिल्कुल पाउडर नहीं, वो बिल्कुल पेस्ट सा नहीं बना लेना, दानेदार सा आपने इसको रखना है। दानादार करने से एक तो फ्लेवर अच्छा रहता है, दूसरी बात ये क्रिस्पी बहुत ज़्यादा हो जाती है Recipe, ठीक है। तो wadiyan के लिए हमें ये वाला दानेदार सा स्ट्रक्चर चाहिए, तो हमने तीनों दालों को अच्छे से यहाँ पे कूट लिया है। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खूबसूरत सा एक बॉल लेंगे और इन तीनों दालों को जो कि कुटी हुई हैं ऐड कर लेंगे इसमें। चलें जी, अब इसमें मसाले कौन से जाएंगे, बहुत अहम बात है। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वन टेबल स्पून नमक का, वन टेबल स्पून लाल मिर्च का पाउडर जाएगा और मेन मसाला इस Recipe का wadiyan का जो होता है वो होता है खुश्क धनिया, और इसका आपने पाउडर यूज़ नहीं करना, इसको दरदरा सा आपने कूट लेना है, ठीक है। अगर दरदरा नहीं कूट सकते तो पाउडर ना ऐड करिएगा, चाहे साबुत ऐड कर दें। दो से ढाई टेबल स्पून मैं इसके ऐड कर रहा हूँ, ठीक है। यही मेन फ्लेवर था। ज़ीरा हाफ टी स्पून साबुत इस तरह से मसल के ऐड कर देंगे और इसके अंदर आपने कोई मसाला ऐड नहीं करना, ना हरा मसाला ऐड करना है, ना अजवाइन ऐड करनी है, कुछ भी और आपने ऐड नहीं करना। चलें जी, अच्छी तरह से आपने इसकी मिक्सिंग कर देनी है। और उसके बाद अभी अगर अभी तक आप मेरे चैनल पे नए हैं जनाब तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब किया करें। आपकी तरफ से प्यार होता है, मोहब्बत होती है, आपकी तरफ से मेरे नाम होता है। अब यहाँ पे wadiyan कैसे बनानी है, आपने गोल नहीं करना, कोई शेप नहीं देनी, बस बेतुक्का से इस तरह से आपने पकड़ के इस तरह से क्यूब्स में इसको शेप देते जाना है, ठीक है। उसके बाद इसको आपने धूप में सुखा लेना है, लेकिन ये धूप में सुखाने वाली Recipe मैं आपको फिर कभी दूंगा। एक प्लेट तो मैं आपको अभी इंस्टेंट पका के दिखाऊंगा, ठीक हो गया। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
तो यहाँ पे लो टू मीडियम फ्लेम पे हमने ऑयल को गर्म कर लिया है। यहाँ पे हम इसको करेंगे फ्राई और जब हम इसको फ्राई करेंगे ना, आपको नज़र आ जाएगा कि हमने जो इसको दरदरा से रखा और मिक्स दालों का इस्तेमाल किया वो क्यों था। एक अहम बात, जब भी आपने कुछ चीज़ फ्राई करनी होती है तो उन चीज़ों को जब आपने पलटना होता है तो आपके हाथ और चम्मच जिससे भी आप पलट रहे हैं चीज़ों को वो ड्राई होने चाहिए। अगर पानी हुआ तो छींटे जो है वो उड़ सकते हैं, ठीक है। अहम बात ही सोचा आपको बता दूं। तो यहाँ पे हमने इनको गोल्डन कर लिया है तकरीबन 10 मिनट तक पका के। देखिए माशाल्लाह से कितनी खूबसूरती है। अब इसकी ग्रेवी कैसे तैयार होगी, ठीक है, ग्रेवी भी इंशाल्लाह स्पेशल तैयार करेंगे। हाफ कप के करीब हमारे पास कुकिंग ऑयल है, अच्छे से गर्म हो जाएगा। तो इसमें हम एक बड़े साइज़ का प्याज बिल्कुल बारीक चॉप किया हुआ ऐड कर देंगे, ठीक है। खुशबू के लिए, थोड़े से डिफरेंट फ्लेवर के लिए इसमें कुछ आ, मसाले जाएंगे। वन एक बड़े काली इलायची जो होती है मोटी ताज़ी सी ऐड कर देंगे, दो छोटी इलायची ऐड कर देंगे। चलें जी, अब हम इसको थोड़ा सा पकाने के बाद इसमें वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट देंगे। इस पेस्ट को आपने कम से कम चार से पाँच मिनट पकाना है लो फ्लेम के ऊपर, ठीक है। फिर इसका फ्लेवर निकलता है, वरना लहसुन की स्मेल नहीं जाती। एक बड़ा सा बारीक चॉप इसमें टमाटर ऐड कर देंगे और इस मसाले की हम करेंगे अच्छी भली भुनाई। अब इसमें कुछ बेसिक से मसाले जाएंगे और देख लेते हैं कौन से हैं। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो सबसे पहले नमक वन टीस्पून इसमें काफ़ी होगा और लाल मिर्च का पाउडर ऐड कर देंगे, ये भी हम इसमें वन टीस्पून ही ऐड करेंगे। और ये है ज़ीरा, हाफ टी स्पून जाएगा। हल्दी भी इसमें हाफ टी स्पून ऐड करेंगे और कोई मसाला ऐड नहीं करेंगे। खुश धनिया जो था उसका बहुत ज़्यादा फ्लेवर हमारी वड़ियों के अंदर ही था। और ये काली मिर्च इसमें थोड़ी सी ऐड कर देंगे फ्लेवरिंग के लिए। और गरम मसाले की ज़रूरत नहीं, ये काफ़ी मसाले हो चुके हैं। इसकी अब हम करेंगे मिक्सिंग और ठीक ठाक किस्म की भुनाई करेंगे इसकी, ठीक है। तो यहाँ पे दही इसमें ऐड कर देंगे एक छोटी प्याली, मतलब कि तकरीबन सौ ग्राम के करीब। अच्छे से फेंट के दही को हमेशा ऐड किया जाता है। तो मसाला देखें जो है उसने ऑयल छोड़ दिया है, मतलब कि ये तैयार है। अब इसके अंदर एक से आधा कप हम पानी का ऐड कर देंगे। हाई फ्लेम के ऊपर आपने इस पानी के कच्चेपन को दूर करना है, ठीक है। ये एक अहम प्रोसेस होता है, कभी भी कच्चे पानी के अंदर चीज़ ऐड नहीं की जाती। अब जब ये पानी पक गया तो इन वड़ियों को जिनको हमने फ्राई कर लिया था ऐड कर लेंगे। बाकी वड़ियाँ जो मेरे पास कच्ची पड़ी हुई हैं उनको मैं धूप में सुखाऊंगा, इंशाल्लाह तीन चार दिन में उसकी भी बाकी जो है Recipe ऐड करेंगे। दाल वगैरह में वो ऐड करेंगे या किसी और चीज़ में। हरी मिर्चें यहाँ पे साबुत ऐड कर देंगे और साथ ही धनिया ऐड कर देंगे। और इसको आप चाहें तो पतला कर सकते हैं शोरबे को, चाहें तो गाढ़ा कर सकते हैं, जैसी भी आपकी पसंद या प्रेफरेंस हो। लेकिन ये थोड़ा सा पतले ग्रेवी में अच्छा लगता है। फाइनल की तरफ चलते हैं। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें, नेमतें और बरकतें जो दूसरे हमारा आता हमारा खाना तो मेरे पास mix daal ki wadiyan तैयार हैं। इस तरह ये मैं टेस्टी Recipe के लिए, क्विक एंड Easy Recipes के लिए, चिकन बिरयानी Recipe के लिए, चिकन पुलाव Recipe के लिए, पाकिस्तान स्ट्रीट फूड रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल के वीडियो सेक्शन में जाइए। दुआ में याद रखिए। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।